हलो फ्रेंड्स, वेलकूम टो मैं चैनल वीजे इन्वेस्मेंट आज हम देखेंगे कि मुतिलाल उसवाल के एमो ट्रेडर इस एप में शेर बाई कैसे करे, सेल कैसे करे, अपनी पेंडिंग ओरर कहां चेक करे और ओरर कैंसल कैसे करे दोस्तों चलते हैं मुतिलाल उसवाल के ट्रेडर एप में सबसे पहले हमें प्ले स्टोर में जाके इस आप प्रेडर के डाउनलोड करने है, यह डाउनलोड करने के बाद आपकी mobile स्क्रीन पर कुछ इस तरह का सिंबल को दीखीगा, उस पर आपको क्लिक करना है इसके बाद यह आपको ID Password पूछेगा आपको ID Password एंटर करना है Submit करना है Submit करने के बाद आपको यहाँ पे एक Plus का बटन देखेगा इस Plus के बटन पे आप जाएए तो वहाँ पे कुछ इस तरह के Symbols आपको दिखेंगे आपको अगर सिर्फ Add Script करना है तो आप Add Script भी कर सकते है अगर आपको Add New Watchlist करना है तो आप अपने New Watchlist भी Add कर सकते है मैं Add New Watchlist कर रही हूँ मैं अपनी Watchlist को VJ नाम दे रही हूँ आप जो चाहे नाम दे सकते हैं Watchlist Add करने के बाद में आपके सामने ये स्क्रीन ओपन होगा इसमें से Selected Stock आप जो भी अपने Watchlist में एंटर करना चाहते है उस पे आप क्लिक करें यहाँ पे जो Plus के Symbols दिख रहे हैं उस पे आपको क्लिक करते जाना है मैं कर रही हूँ Tata Power, Tata Motor, SBI, Asian Paint ये 3-4 स्क्रीप्ट जो है मैंने ये Add कर लिए है अब आपको Back जाना है Back जाके ये आपकी Watchlist में जो हमने Stock सिलेक्ट किये थे वो आपको दिखाई देंगे अब उस में से जो भी आप Stock Buy करना चाहते है Let's say SBI SBI पे क्लिक करें SBI पे क्लिक करने के बाद आपको Buy और Sell ये 2 सीमबॉल दिखाई देंगे तो आपको Buy पे क्लिक करना है Buy पे क्लिक करने के बाद में ये आपको Date of Birth या Pan Card पूछेगा आप दोनों में से कुछ भी उसमें डाल सकते हैं Date of Birth या Pan Card एंटर करने के बाद में ये विंडो ओपन होगा वहाँ पे आपको यहाँ पे Quantity दिखेगा Quantity में आप जो चाहे Quantity आप Buy कर सकते है as per your Margin मैं Example के लिए 10 Quantities बाद कर रहे हूँ यहाँ पे देखिए SBI का Live Rate जो है यह आपको दिखेगा अभी SBI का Rate चल रहा है 362.60 तो दोस्तों हमें जो Order लगानी है यहाँ पे देखिए यह जो आपको है यह Normal Order है, यह Delivery Order है यह Value Plus है Value Plus का मतलब यह होता है कि आपको अगर यह Margin में Buy करना है सिर्फ Intraday के लिए Buy करना है तो यह आपको Value Plus में आपके Margin से जादा आप Buy कर सकते हो अगर आप Value Plus Order Buy करते है तो यह 3.15 को Already Square Off हो जाएगी Square Off मतलब आप जब भी Suppose Let's से आपने Buy किया है तो यह Sell हो जाएगा अगर आपने Sell किया है तो यह Buy हो जाएगा आपकी Order जो है वो Complete Execute Intraday में हो जाएगी तो मैं आभी के लिए Normal Order प्रेस कर रही हूँ SBA का Rate चल रहा है 362.65 मैं एक 5 पैसा उपर डालके आपका Rate यह है मैं इसे Confirm कर रही हूँ Confirm पर आपका जोके क्लिक करना है यहाँ पर आएगा कि Order Place Successfully यह जैसे ही आप OK प्लेस करते है यहाँ पर आपको यह स्क्रीन ओपन हो जाएगा अगर यह स्क्रीन नहीं ओपन होता है तो आपको Trading Report में जाना है Trading Report में जाके Completed में जाना है तो Completed में जाके यह मेरी Order यहाँ पर Execute हो चुकी है Traded Price जो है 362.60 दिख रहा है अगर यह मेरी Order Execute नहां होती तो मैं Pending Orders में जाती Pending Order में यहाँ पर आपको Show करेगा तो चलिए दोस्तों हम Back लेके फिर से SBI Sell के लिए जाते है कि Sell कैसे करें अब मैं Sell कर रही हूँ 10 Quantity मैं 363 यह Price लगा रही हूँ Limit Price Sell करने के लिए Place Order कर रही हूँ तो यहाँ पर मेरा Pending Order Show करेगा अगर आपको आपकी Pending Order Cancel करनी है तो आप यहाँ पर जो Symbol दिख रहा है Cancel All Orders यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्लिक करके आपको Confirmation देना है कि यह आपकी Order जो है वो Cancel करना चाहते है यह आपकी Order Cancel हो गई है तो आज हमने देखा कि Share Buy कैसा करे Sell कैसे करे Pending Order कैसे चेक करे और Order Cancel कैसे करे Thank You So Friends, आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे Comment में बताए मेरे चैनल को Subscribe करे और अगर आप मोतिलाल ओस्वाल का Account Open करना चाहते है तो नीचे दिये गया Link से जाकर आप Account Open कर सकते है Thank You झाफ कर दो